नमस्कार, आप देख रहे हैं The National TV और मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान। बॉलीवुड की अदाकारा Alia Bhatt अगले साल की शुरुआत में अपनी फिल्म Gangubai Kathiawadi लेकर दर्शकों के सामने होंगी। इस फिल्म का निर्देशन संजय लीला भंसाली ने किया है, जो इस दौर के सबसे शानदार डायरेक्टर्स में से एक हैं। Gangubai Kathiawadi संजय लीला भंसाली का सालों का अटका प्रोजेक्ट था, जिसे वो प्रियंका चोपड़ा के साथ बनाना चाहते थे। इस फिल्म में Alia Bhatt ने मुख्य भूमिका निभाई है, जिसे देखने के लिए दर्शक काफी उत्साहित हैं। दर्शक उन्हें अलग अवतार में देखने के लिए बेचैन हैं। फिल्म से सामने आए पोस्टर्स ने दर्शकों की उत्सुकता और भी बढ़ा दी है। ताज़ा रिपोर्ट्स की मानें तो रणबीर कपूर ने Gangubai Kathiawadi देख ली है और वो Alia Bhatt की परफॉर्मेंस से काफी प्रभावित हुए हैं। वो इन दिनों जिससे भी मिल रहे हैं उससे Gangubai Kathiawadi की तारीफ ही कर रहे हैं। रणबीर कपूर के अनुसार डायरेक्टर संजय लीला भंसाली ने Alia Bhatt को एकदम अलग अवतार के रूप में पेश किया है। आलिया ने अपने किरदार को पर्दे पर ऐसे जिया है जिससे कि दर्शक चौंक जाएंगे। रणबीर कपूर को ये भी लगता है कि Gangubai Kathiawadi के लिए Alia Bhatt को नेशनल अवार्ड मिलेगा। अगर खबरों की माने तो Alia Bhatt की मूवी Gangubai Kathiawadi में AjayDevgn का स्पेशल कैमियो होगा। संजय लीला भंसाली के अच्छे दोस्त हैं AjayDevgn, जिन्होंने Gangubai Kathiawadi में एक गैंगस्टर का किरदार निभाया है, जो ईमान का पक्का है। ये Alia Bhatt और AjayDevgn की साथ में दूसरी फिल्म होगी। इन दोनों के अलावा कलाकार एस एस राजामौली की ट्रिपल आर में भी साथ दिखाई देंगे। ट्रिपल आर भी अगले साल की शुरुआत में ही सिनेमाघरों में कदम रखेगी। ट्रिपल आर में AjayDevgn का स्पेशल कैमियो है, जिसके लिए उन्होंने शूटिंग पूरी कर ली है। हम आशा करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल The National TV को। धन्यवाद।